अलो श्ट्टेंट्स जैसा कि हमने एडवांस कालकुलेस का एक चप्टर हम इंडिट्रिमिनेट होम पढ़ रहे थे उसके अंदर जो इंडिट्रिमिनेट होम थी 7 टाइप थे यहारे पास उसके अंदर से 6 तो हम पहले कर चुके हैं तो जो हमने पहली जो हमारे वीडियो थे उसके अंदर पुछ कोशन तो 0 raise to power 0 और 1 raise to power infinity type की कोशन कुछ किये थे अब जो इसके अंदर last हमारे पास infinity raise to power 0 इसके अब हम कुछ कोशन करके देखेंगे तो इसके अंदर जो infinity की power 0 दो question तो इसकी इस type के है तो यह जो मारे पास infinity की power 0 है और यह एक question अलग से है तो इन question होग देखते हैं किस type से solve करोगे method हमारे पास होई है तो first question क्या हमारे पास इसमें limit x approaches to pi by 2 secant x raise to the power quote x तो सबसे पहले आपने यह पता करना कुन सी solve है तो pi by 2 रहोगे secant pi by 2 क्या cos pi by 2 0 secant pi by 2 क्या अगर रिवर्स यानिक infinity और quote pi by 2 क्या हमारे पास 0 तो क्या हमारे पास infinity की power 0 तो यह यह form हमारे पास बन गी तो करना वह है हमने तो इस function को आप collect करोगे y let y is equal to secant x की power quote x दोनों साइड क्या होगे इसके अंदर log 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 y is equal to quote आजाएगा आपके आगे quote x into log of secant x तो अब इसके उपर आपने क्या limit operate कर दो limit x goes to pi by 2 log y तो यह मारे पास क्या लग जाएगे limit x goes to pi by 2 quote x into log of secant x तो यह मारे पास होगे तो अब यह देखने के लिए इसके अंदर क्या form बनेगी देखो तो quote pi by 2 आप मारे पास क्या होगा 10 का उल्टा 10 pi by 2 क्या आथा infinity quote pi by 2 इसका उल्टा यानिके 0 और यह मारे पास क्या infinity log infinity क्या आथा infinity तो 0 into infinity क्या form बनेगी यह 0 into infinity form बनेगे मारे पास अब 0 into infinity form बनेगी दो इसको आप 0 by 0 या फिर infinity by infinity form में करोगे तो देखो क्या करोगे limit x goes to pi by 2 तो इसको क्या लिखोगे log of secant x को तो रख लो as it is क्योंगे यह मारे पास क्या infinity अब इसका रैसी प्रोक्ल करके नहीं चैनल 1 by कोट और 1 by कोट आपका क्या बन जाएगा फिर 10 x तो यह बनेगा अब रखो को तो 10 pi by 2 infinity और जो कोस secant pi by 2 वह मारे पास क्या infinity और log infinity क्या होगा infinity infinity by infinity form तो यह आपका infinity by infinity तो अब इसके उपर क्या प्लाई करोगे LH rule LH rule के according numerator का अलग से derivative करोगे और denominator का अलग से तो लोग का करोगे 1 by secant और secant करोगे secant x 10 x तो यह 1 by में क्या होगा secant और उपर क्या होगा secant x 10 x तो उपर क्या होगा मारे पास 10 x नीचे क्या होगा मारे पास टेंजन टेंजन का करोगे क्या होगा मारे पास secant square तो टेंजन है क्या होगा मारे पास secant square x क्या होगा secant square x इसको आप दलना जाओ sin by cos तो यह क्या बनेगा मारे पास तो यह बनेगा मारे पास limit x goes to pi by 2 तो यह बनगा मार पास sin by cos और इसको लिए उपड़, cos सुके, एक cos से cos cancel, तो उपड़ हमार पास के बच गए sin or cos, तो फल्ट के आजएगा आपका sin x into cos x, तो sin 5 by 2, 0 और cos 5 by 2, 1, sin 5 by 2, 1, cos 5 by 2, 0 into 1, तो इसका मार पास 0, तो यह मार पास, اس हो भी स्ट्रम की बाले, लोग कोदर लिए जाऊगा, तो यह मार पास, क्या सुर्ख गए उसका 1, तो lle can sort, is 1, तो second question आपके 2 są, फोर्म के एक चाप से corona कार रहाणा पास, अब जो मारे पास इसके अंदर second question वो क्या देखो, limit x goes to 0, तिये इसके अंदर limit x goes to 0, quote x raised to the power 1 by log x. तो सबसे पहले तो इसको यही देखो, आप किस form का बनेगा, quote 0, 10, 0, quote 0, infinity, और log 0, infinity 1 over infinity 0, तो infinity की power 0, तो क्या पहले हो मैं infinity की power 0, तो मैं इसको यही देखो, क्या लेट करोगा, इसको y, y क्या लेट करोगा, quote x की power 1 by log x, दोनों साइड क्या लोगा, log of y, तो यह log 1 by log x आगे, मारे पास आगे, तो क्या चाहिए लोग of quote x, तो यह statement हमारे पास बनेगे, अब इसके उपर क्या लोगा, आप limit, limit x goes to 0, log of y, limit x goes to 0, 1 by log x into log of quote x, तो यह मारे पास होजाए इसके अदर, अब रखो, log infinity, log 0, infinity, 1 over infinity 0, तो यह प्रत्र बनेगा, मारे पास 0, ठीक भी, code 0, infinity, और log infinity, infinity, तो क्या form बनेगे, 0 into infinity form मारे पास बनेगे, अब क्या करना, आमने इसको convert करना है, क्या करोगे, इसको convert करोगे, अब convert करोगे, इस ट्रम को पल्ट के, मैं इसके reciprocal में करो, यह अब इसको आप यू लिखे दो, limit, यह इँपे, इस log X को क्या करतो, इसके divide मा कर दो, multiply करतो, क्या करतो, इसके log X, तो रखोंगे, log 0, infinity, और वो भी क्या मनेगे, infinity, तो infinity over infinity form मारे पास ही बनेगे, अब infinity over infinity form मानेगे, तो क्या लगाओगे, इसके उपर, LH rule apply कर दो LH rule के numerator का लग से derivative और denominator का लग से derivative तो सबसे पहले उपरवाले का करोगे तो 1 by code 1 by code को मैं क्या लिख देऊं 10X ठीक है भी फिर लोग का क्या है मैंने फिर बज़िगे हमारे पास code code का क्या हो minus के cosecant square minus के cosecant square X अब नीचे क्या मारे पास log X log X है क्या दो बंबाई X क्या दो बंबाई X तो यह दो बंबाई X इस cosecant square को अगर मैं नीचे लेके हूँ तो क्या बनेगा ये sine square तो minus को आगे लिख लिओ तो यह मारे पास क्या मैं बंचे हैगा sine square तो इसको निचे लियाओ, क्या बन जाएगा मार पास यह sin square sin square x तो इस time को क्या लिए sin by cos sin x तो वो cos x होगा multiple i में तो एक sin से sin होगा मार पास cancel तो क्या बन जाए sin x by x यह कितना बन जाएगा मार पास 1 तो यह बन जाए 1 और उपर सी क्या बचा 1 माइनस को लिए बार limit x तो प्रोच इस तो 0 तो यह sin से sin कन से sin x by x के limit क्या होती हमार पास 1 तो 1 by cos और cos के अंदर जाए cos 0 1 1 by 1 यह क्या बन जाएगा मार पास 1 तो minus यहने कितना आएगा मार पास minus 1 अब minus 1 आगा तो आप इस लोग कोदर लेके जाओ को तो यह मार पास क्या होगी इसकी limit होगी तो यह मार पास इसका अंस्वर होगा यह तो दो कोचन मार पास infinity raised to power 0 को कोचन दे एक यह अलग टाइप का कोचन है और देख लिए तो इसके अंदर important कोचन है तो क्या इसके अंदर आपने देखना सबसे पहले तो किस टाइप का कोचन है यह तो इसके अंदर है मार पास क्या कोचन नमबर थर्ड है limit x goes to infinity यह एक polynomial a note x raised to power n plus a1 x raised to power n minus 1 plus n sonso a n divided by b note x की power m plus b1 x की power m minus 1 bm यह कोई constant आपके बास जो finite constant a note और an b1 b2 bm तर अब इसके अंदर 3 case है एक तो n और m equal हो एक m आपास बड़ा हो और एक क्या हो n बड़ा हो तो जो सबसे पहला case है वो क्या हमारे पास m बड़ा है सबसे पहले case है हमारे पास m बड़ा n से भी ठियक है विए m बड़ा है यानि कि इस पोलिनोमियल की डिगरी आपकी ज्यादा इस पोलिनोमियल की डिगरी आपकी कम है तो इसके अंदर यह हो गया इस पोलिनोमियल की डिगरी ज्यादा इस पोलिनोमियल की डिगरी कम है अब आपने यह देखना से बहले किस टाइप की फोर्म बनेगी तो एकस की इन्फिनिटि ठीक भी, अगर infinity बार infinity फो मह तो L-hospital rule apply करना पड़ेगा, अब इसके उपर L-hospital rule apply करो, applying L-h rule, तो limit, X goes to infinity, करो देखो A-note as it is, N आगया मर पास आगया, A-note X की पावर N-1, प्लस N-1 टाइम A1 और X की पावर N-2 ठीक अब इससे पहले यह A-N इससे पहले क्या मिलेगा A-N-1 तो इससे पहले वादी जो टरह में यह होगी A-N-1 इंटुम X तो इससे पहले वादी क्या होगी B-N-1 और X की पावर M-1 तो यह मिलेगी तो यह आपर जो इससे इसका A-N constant ट्रम 0 तो यह X का होगा मारे पास 1 तो क्या बचाए इसमें लास्ट वाद ट्रम A-N-1 तो सिमिलरली निच्चे क्या बचाएगा मारे पास M आगे B-Node X की पावर M-1 तो यह लास्ट में आपर क्या होचाएगा B-N-1 तो यहापर X का होगा 1 B-N-1 B-N-1 तो अब इसके अंदर पूट किरके देखो X की ज़ए X तो इसमें प्रेजेंट आउपर भी निच्चे भी तो रखोगे तो X की ज़ए Infinity रखोगे तब भी क्या रहेगी Infinity by Infinity तो अब इसके अंदर क्या होगा मारे पास अब इसका derivative करे जाओ और derivative करते रहोगा तो अब इसके अंदर जब तक X रहेगा ना जब तक उपर निचे X रहेगा तो तो ऐसी सिच्वेशन आईगी जब एक जगे से आपका X क्या हो जाएगा खतम और एक जगे से X खतम होती है एक जगे आपका यहां पर जो आपके पास और M बड़ा है तो जो चीज़ छोटी है तो जो उपर वाली पॉल नो या नो से कम पावर हैं और इसके आपके पास से 10 पावर यह 10 से जादा क्योंकि एन छोट्टा हमारे पास तो अब में डारीवेटिव करता हो चलो जैसे आपके पास 1x की पावर 4 और 1x की पावर 2 तो सबसे पहले x डारीवेटिव करो तो कहां खतम होगा जहां पर कम पावर होगी तो यहां पर छोट्टा कोन आपका n है त सबसे पहले कहां पर खतम होगा उपर वाडा उपर वाडा खतम होगा और नीच्चे आपका x बचेगा तो नीच्चे आपका अ क्या आ जाएगा तो n-1 times n-1 time करोगा limit x approaches to infinity तो n-1 time करोगा तो a note as it is और यह क्या बने गया हमारे पास n factorial, one time मैंने पहले कर दिया था n factorial हो गया, यह आपके खत्म ही होगे, 0 होगे अब यहाँ पर आपका n time किया मैंने, one time किया अब देखो, one time किया तो one गटाया अब जो निच्चे बचेगी m, तो इसमें से कुछन गटाया तो m minus one, तो अब मैंने देखो, one time किया तो one गटाया, अब मैंने कितने time कर दिया one time पहले कर दिया, n minus 1 होगे टोटल n time कर दिया, तो total कितना कर दिया हमारे पास n, तो अब इसमें से देखो m में से क्या गटाया था, यह m minus n minus यहां तक जाएगा, और यहां पर बचेगा आपका x की power m minus n, और एक constant starting में b note, और आगे वाली टरम भी ओसकता बच जाए इसके अंदर, तो यह कुछ polynomial बचेगी और उपर आपका constant टरम बचेगी, अब नीचे x तो बचाए न आपके पास, अब इस x को अगर मैं infinity रूख होगा तो नीचे वाल टरम क्या बन की infinity और उपर क्या finite number finite number by मैं infinity cancer आई जा तो यहन के finite number by infinity cancer होगा हमारे पास 0, तो cancer होगा इसका 0, फर्स्ट केस में जगर m हमारे पास बढ़ा तो cancer होगा का 0, अब जो second case है, इसके जगर second case देखो क्या है second case में मारे पास m और n इक्वल है क्या m और n इक्वल तो m और n इक्वल है, यानि कि यह होगा second case n is equal to m यानि जितनी, अगर इसकी polnomin की 10 degree है, तो इस polnomin की कितना degree है, मारे पास 10 अब m और n इक्वल है, तो limit x goes to infinity, मैं n कीज़ेगा m रख दियू तो क्या गया, a note x की power m a1 x की power m minus 1 और last में क्या गा, मारे पास am, x n कीज़ेगा क्या रख दिया, मैं n is equal to m तो b note x की power m plus b1 x की power m minus 1, और last में क्या गा, मारे पास bm, ठीक भी अब दोन दो में x की power m है, तो सबसे बढ़ी m तो मैं पूरे मैं से, अगर x की तो infinity रख गो तो infinity plus infinity plus तो यहां तक infinity को, अगर m minus 1 time add करोगे infinity, और m time add करोगे infinity, तो क्या फों बढ़ी infinity over infinity, अब इसके अंदर सबसे x की जो आ, इस power m, मारे पास m, निच्चे से बढ़ी m, तो दोनों में x की power m common ले लिए, limit x goes to infinity, x की power m क्या ले लिए, मैंने इसके इंदर से common, तो यहां से मारे पास क्या हो चा, a node, a1, 1 by x, a2, 1 by x square, तो यह ट्रम बच गी, a m by x की power m, निच्चे से बढ़ी मैं क्या common ले आ, x की power m, x की power m, तो यहां से बचा b note, b1 by x, plus b2 by x square, plus bm by x की power m, तो यह बचा, इस x की power m से, x की power m होगा, मारे पास क्यां से, अब करो इसके अंदर, पूट x की जाओ, infinity, इसके अंदर नहीं, तो x जा 1 over infinity 0, 1 over infinity 0, 1 over infinity 0, सारी ट्रम में 0, तो क्या बचा उपर a node, सिमिलर रिए ट्रम भी क्या बचा बन की 0, तो निचे बचा क्या होचा हमारे पास b note, तो क्या हमारे पास a node by b note, यह इसका नुस्वर होगा, और जुसका third part n greater than equal to m, तो उपर वाड़ी जादा है और निचे वाड़ी कम है, तो तीसरे case में आपका cancer होगा, इन्विडिव, तो यह हमारे इसके अंदर कुछ question थे, अगर इसके अंदर आपको कोई problem हो, तो आप बता सकते हो, वो आपकी next video में दूर करने की कोसिस करेंगे,